हेलो फ्रेंज मेरे डेजल क्लासस में आप लोग का बहुत बहुत फिर से नए सेशन में स्वागत करता हूं तो फाइनली डिएड और वीड का मामला स्वाल होते हुए देखने को मिल है जहाँ पर 28 नमबर को अफडेट पढ़ चुके होंगे ठीके और 38 नमबर को अपडेट देनों को बोला गया हाई कोट सरकार को यहाँ जल देखनो को मिलेगा 28 नमबर को क्या आप डेक यहाँ आती है यहां पर दोमें को है प्रोमॉशन के लिए के लिए यहां पर ऐसे त्यारी के लिए श्रीं लिस्ट त्यार करने के लिए के लिए वह वी बोला गए इस पर आपसे नुमंबर आपक्डेट के दालो को के लिए बोल गे 21 दिन में डियोट वालों का selection list में इनका जो है बेलेट जो जितने भी जो आपने भी पात रहें उलों का selection list मैं selection list को त क्यार करनेके लिए के लिए हाई कोड़ ने साब-साब सब्दने में यहां पर बॉला गया खहा है तो हाई कोड़ का आपका और यहां पर हम आगे दखेंगे और अगाया को होगी अगली सुनमाई करके बोली गाई और सुनमाई जहां अब तक पालम नई हुई इसमें बोला गए प्राइमरी में और को यहां पर लंबे समय से यहां पर मुद्दा बना हुआ जिसमें प्राइमरी में डेड़ वालों को निपती 21 दिन को सरकार को टाइम दिया गए 21 दिनों के भीतर में यहां पर सुची जो सेलेक्शन लिष्ट है बना के देना इसके अगल जो 28 नमबर वो इसके सुनवाई होने व सुची जारी करने के जादेश दिये थे इसके खिलाप सुप्रिम को से खारी जोची किती लेकिन अब तक हाई कोट के आदेश के पालन नहीं हो सका है यहां पर आधेस का पालन नहीं पाई इधर इस मामले में आउमानना को याजिका लगाई थे जो जितने में पेडिये में अव्मानना के प्राइटि के रोप में निव्ती के चैने वाले उमिदवारों के सुची बनाने को कहा है और चटीगण सासन ने सहायक सीख्ष को करिक लगभग 6500 पदों पर भरती के लिए 4 मई 2023 को विग्यापन जारी किया गया था ठीक जो लगभग पैसार सो बादों के लिए भरती के लिए लगभग 4 मई 2000 पिछले जो पिछले साल जो गया पिछा जारी किया थे भरती जो सक्षडिक सवर्ग भरती नियम 2019 में संसोधी सुचना दी गई इसके अनुसार सहयक सिक्षा की भरती के लिए इस नातक के साथ 28 आउड अनिमाज योग्यता यहां पर रखी गई थी क्वालिफिकेशन के रूप में 10 जून 2030 की परिक्षा होनी थी परिक्षा होना था परिक्षा से पहले जो विग्यापन और भरती नीमों को हाई कोर्स से चुनावती यहां पर दी गई थी डिलेट करने वाले विकासी यूरासी अन्य ने आचीका में बताया कि डियेट कोर्स में प्राइमरी स्कुल में पढ़ने वाले बच्चों के लिए अ नियम के अनुसार सहायक सिक्षक पद के लिए बीएट करने वाले प्रात्र नहीं होंगे करके जो है बोला गया था लेकिन चैन सुची जारी हुई तब प्राइमरी स्कुलों में सहायक सिक्षक के पद पर लगबग 2008 लगबग 2877 में 2877 में बीएट उमिद्वारों के यहां नियम कर देना था बाकी यह जो है बीएट वालों को नियम दे गई थे इसमें साफ साफ यहां पर वही बताया गया है जिसमें 2897 बीएड मिद्वारों के यहां पे निउक्ति की गी थी इनके जगर डियलेड वालों को निउक्ति देना था जिसमें 4 सितंबर 2020 इसको सभी राज्यों के मुखे सच्यों को सुप्रीम कोट के आदेश के जानकारी दी इसके अधार पर कारवाही करने को कहा गया है इसके बाद बीएड वालों के निउक्ति कर दी गई जबकि इसकी जानकारी वीभाग के अधिकारियों को भेजी जा जूक सब्सक्राइब के जारी करें पुरुषी सुची वहाई कोट के जो चीप जस्टिस है रमेश सिन्ना जी अभी हमारे चीप जस्टिस है इन्हों ने जो है अबने जो है डिवजन बेंची ने दो अपरेल 2024 को दिये गए फैसले में जो है प्राइमरी स्कुलों में सहायक मिद्वारों के नियुक्तर निरस्त कर दी थी राज्य सासन को जो है छैस अपता में पुरुषी चैन सुची जारने करने जो है आदेश दिये थे इसके खिलाप SLP के जो सुप्रिम कोट ने खारी हो चुकी है लेकिन अभी तक अभी तक जो है आदेश का पालन नहीं हो सका ह कि जहां पर देख सके हैं यहां पर पालन नहीं हो सका है राज के नियूज कटिंग में भी यह साप साब यह जह हाई कोट के द्वारों को सुची बनाने में हाई कोट के साप साप यहां पर निर्देश दिये गए और इसकी अगली सुनवाई 28 नौंबर को होना है जहां पर जो है लिश्ट यहां पर बोली गई साप इसमें बोला गए है इसमें साप बोला गए है कि जो है कारी जो है अच्छा सापता कि आउधिक लिए भीता जो है पूरा किया जाना चाहिए आदेश का जो है सरवच न्याला में चुनवती दी गई है जहां SLP को खारीज कर दी सब्सक्राइब करने के जो है निर्देश यहां पर दिये गए है तो वही है यहां पर मिटर आज के कटिंग है जहां पर सुप्रिम कोट के द्वारा बोला कि सरकारी नौकरी के भरती प्रक्रिया के बीच में नहीं बदलाब जा सकता नियाम जैसे कोई भी जो है नोट भी के सब्सक्राइब करना है सरकारियों कर अभी यहीं से निकलती तो इस भरती प्रक्रिया के दवरान बीच में जो कोई पर चेंजोगर नहीं होता हो सके का ऐसा करके यहां पर अनुम्मति यहां पर देतुब्य आज जो है यह न्यूश कटिंग यहां पर दिया गया है और जो फैसला है हमारे जो चीब जस्ति से चंद्रचूण जी और पांच जजों के सभीधार पिट में यह जो है आविदन प्रक्रिया अमंत्रित करने के वाले विग्यापन जारी करने से सुरू होती है और रिक्तियों को भरने के समाप्त बीच में नियुमागर में पर यहां पर वही बोला गया है कि भरती प्रक्रिया आविदन मंगाने से सुरू होती है और रिक्तियों को भरने के सांथ समाप्त हो जाती है और चयन के पातरता नियुमों को बीच में नहीं बदला जा सकता है या कि वहल तभी किया जा सकता है जब मौजद नियम ऐसा करने का नुमति देती है यहां तक कि भरती के नियमों को जित्ते भी भरती के जो नियम होते हैं नियमों की सविधान के अनुच्छे 14 समानतक अधिकार अनुच्छे 14 में समानतक अधिकार दिया और 16 जिसमें सरवजिनिक रोजगार भेद भावना करने के जो है इसमें जो अधिकार के करना होगा नियंम मन माने नहीं प्रशान होगा चैन सूची मिंन निप्ति निप्ति किसें विद्वार रोजगार पूर अदिकार नहीं हो नहीं देती और के जो मपाई ऑच्छा कानुन वह गलत नहीं ऐसे करके पोला गया है तो यह नाया है नियम जो जो ही जो है हाल इंबर है और सुप्रिम कोट ने इसके लिए आदेश भी निकाली गई कि सरकार ने नकरी जो भी भरती वगर आती है इसमें जो है बीच में अगर जो है चैनल नहीं होगा इसमें साफ साफ यहां पर बहुत सारे ऐसे भड़ती है जो इस तरह के हां पर बहुत पड़ा हो इसी कर देखते हुए जो फैसला सुप्रिम कोट ने जो है निकाली ही आप जिसने उसको आज के कटिंग को टेलीग्राम में अपडेट कर दूँगा वहां से पढ़ लिजीगा ठीकी तो चलिए बाकि इसके बारे में आप क्या सोसने है कमेंट बाक्स और करके जर सब्सक्राइब करके जरूर पताईए ठीके चैनल में पहले बारा है तो चानल को सब्सक्राइब करके रख लिजीगा थाइंक्यू